साथियों नमस्कार गद्य सिक्षन श्रिंखला में आपका स्वागत है इस श्रिंखला के अंतरगत आज हम राम चंद्रशुक्ल और उनके निबंध प्रेम घन की छाया स्मृति पर चर्चा करेंगे राम चंद्रशुक्ल का यह निबंध यंसी आटी की कच्छा बारे की हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित है निबंध से जुड़े हुए महत्पुण बिंदुओं पर प्रकास डालने के लिए आज हमारे बीच उपस्थित हैं डाक्टर बीर पाल उनसे वारता कर रहे हैं डाक्टर केपी सिंग्ग डिल्ली विश्व विद्याले के आरेभट कालेज में हिंदी के प्रक्ष्यात अध्यता हैं भासा साहित सिक्षण उनका विशेश कारिछेत्र है आई ये देखते हैं उनकी बातचीत साथियों आज हम प्रेमगन की छाया इस्मृती नामक संस्मरणा आत्मत निबंध पर बातचित करने जा रहे हैं हमारे बीच विशे के विशेशग्य अध्यता डाक्टर बीर पाल सिंग मौजूद हैं डाक्टर साफ नमस्कार डाक्टर साफ जैसा की आप जानते हैं यह नि द्वान और हिंदी साहित इतिहास के लेखक भी रहे हैं उनके बादे में हमारे विद्याजियों को संचेप में कुछ बताईए अचार रामचन शुक्ल का जन्म 1884 में उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के अगोना नामक गाउं में हुआ था प्रारंबिक सिच्छा इनकी वहीं गाउं पर हुए शुक्ल जी की इंटर्मीडियर तक की सिच्छा उर्दू, अंग्रेजी और फार्सी में हुए सेश संस्क्रत, हिंदी और बांगला उन्होंने अपने स्वाध्याई से सीखी सुक्ल जी के पिता कानून गो थे और जैसा की आपको पता है की उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना रहता था, इस्थान अंत्रा होता रहता था उनका, जब हमीर पुर्जले की राठ तैसील से आचार सुक्ल के पिता जी सदर कानून गो बनकर मिर्जा पुर आते हैं, सुक्ल जी के साहित्तिक बिक्तुत्त की शुरुआत वहीं से होती है आप जानते हैं, सुक्ल जी प्रारंब में कविताएं लिखा करते थे कविताओं के साथ साथ सुक्ल जी ने प्रेम घन के साथ में उनके संसर्ग में रहते हुए उनके प्रोत्साहन से गद लेखन में भी कलम चलानी शुरू कर दी थी आपको पता है कि शुक्ल जी के निवंद चिंतामडी तीन भागों में प्रकासित हो चुके हैं और उनके मनोविकार संबंधी निवंद हिंदी साहित्य की बेजोड वस्तू है उस तरह के निवंद किसी भी देश के साहित्य में नहीं लिखे गए है सुक्ल जी का गद का संसकार मिर्जापूर से ही पड़ता है उसमें मिर्जापूर के साहित्य की समाज का बहुत बड़ा योगदान रहा सुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास जैसा कि आपने बताया वो तो लिखा ही है इसके साथ ही सुक्ल जी ने हिंदी आलोचना में भी बहुत बड़ा काम किया जैसी, सूरदास, तुलसीदास के साथ ही साथ उन्होंने त्रबेडी नामक एक स्वतंत्र पुस्तक इन तीनों लेखों पर लिखी और जैसी ग्रंथावली का भी संपादन किया अलग से भी सूरदास के बहुत लंबी ब्रहमर गेश सार की भूमका लिखी, सुक्ल जी भासा विज्ञानी भी थे, सुक्ल जी बहुत अच्छे संपादक भी थे, आपको पता है रक्साब कि शुक्ल जी के नियुक्ति नागरी परचाड़ी सवा में हिंदी सब्द सागर के साहयक संपादक की रोप में हुई थे, सुक्ल जी कासी हिंदू बिश्व द्याले में स्याम सुंदर दास के विभाग अध्यक्च पद से रिटायर होने के बाद उस विभाग में अध्यक्च के रूप में भी रहे, और यह हिंदी साहित का इतिहास, बनारस में ही उन्होंने बिए और एमे के बिद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए, बिए से ज्यादा एमे के बिद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए जो नोट से लिये थे, वही हिंदी साहित का इतिहास के रूप में, मुकमल, सकल के रूप में, बाद में उपस्तक आती है, सुक्ल जी ने अंग किया और आपको ताज्यूफ होगा कि बुद्ध के बारे में मैथ्यू अरनाल से पहले हिंदी में कोई भी अनुबाद नहीं था रख साब उस समय उर्दू और फार्सी का दौर था इसलिए शुक्ल जी के भी पिताजी ने इनको हिंदी के तरफ एक तरह से ये कहें कि बढ़न रामचरितमानस का पार्ट किया करते थी तो रामचरितमानस के पार्ट से हिंदी के संस्कार मिले बचपन से आगे जाकर इन्होंने Queen's College में आपको पता है कि ये आर्ट के टेचर थे मिर्जापुर में और इनके पिताजी चाहते थे कि ये सहाब बनें पंपसू पहनें टाई ही लगाएं, अंग्रेजों की तरह रहें, लेकिन इनका प्रारंब से ही रुझान, लगभग आठ बर से, साहित्य की तरफ, खासकर हिंदी साहित्य की तरफ हो गया था, तो सुक्ल जी का सारा व्यक्चुत, साहित्यक व्यक्चुत, जो निर्माढ होता है, उसमें मिर्जापु की बहुत भूमका है, और आज हमारे सामने आचार रामचन सुक्ल हिंदी का बहुत प्रतिस्थित जाना पाज़ा है, डक्टर साब, यह जो निवन्ध है, यह संसमर्ण, आत्मक निवन्ध है, कुछ संसमर्ण के बारे में हमारे विद्यारतियों को बताईए, क्या होता है, स संसमर्ण बिधा इस्मरति पर आधारित बिधा है, निवन्ध जिसमें किसी ब्यक्ति, घटना या इस्थान के बारे में, जो जीवन में महात्वपूर होती है, उनके बारे में रचनाकार लिखता है, आपको याद होगा महादेवी बर्मा के रेखा चित्र, उसमें भी ब्य फिर आप कहेंगे कि रेखा चित्र और संसमर्ण में फर्क क्या है, संसमर्ण में वो घटनाएं जो हमें इसमर्ण के रूप में है, रेखा चित्र हम बर्तमान का भी, जिनके साथ रह रहे हैं, उनका भी खीच सकते हैं, जो अंग्रेजी में स्केच हैं, उसी से आया है, सुक आश्चर होगा कि ये एक मात्र आचार रामचन शुकल का संस्मरण है. उन्होंने कोई भी संस्मरण अपने जीवन में नहीं लिखा. सिर्फ प्रेमगन के बारे में ये संस्मरण लिखा. ये डक्टर साब इसमृत की छाया प्रेमगन इसमृती की छाया का अभिप्राय क्या है आपने बहुत अच्छा सवाल किया. डक्टर साब प्रेमगन ना होते तो सायद रामचन सुकल इस रूप में ना होते. मैंने आपको प्रारंभ में संखेप में बताया कि उनके पिता जी ये कता ही नहीं चाहते थे कि शुकल हिंदी साहित में आगे बढ़े और साहितिक होगा उनके एक मित्र थे बहुत अच्छे और वो लाइब्रेरियन थे बनारस में. वो कुछ-कुछ किताबे साहित की लाते थे इनके पिताजी छुपा देते थे ये नहीं चाहते थे कि पढ़े और इनकी जो मिर्जापूर की तोली थे वो तोली कजरी में ठुमरी में जहा फाग होती थे हमीरपूर राठ में रहे है फाग का छेतर था नोटंकी हुई उसमें देखने चले जाया करते थे अपने कई साथियों को साथ में लेके और जब जाते थे तो उनको बहुत क्रोध आता था वो चाहते थे कि अंग्रेजी में बात करें अंग्रेजी संसकार बच्पन से ही उनके संसकार कुछ बिद्रोही सरूप थे प्रित्किरिया सरूप इनके पिता जी कहा करते थे कि साला सोहदों में बसिस्ट बना गूमता है यहां तक बोलते थे हां बसिस्ट एक खास उसका अलग प्रसंदू के माद्ने जी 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 अप्सब्दों से बहुत क भारतेंद मंडल के जिनको चौधरी बद्री नरायन रहते हैं उनको प्रेम घंद के रूप में लोग जानते हैं प्रशिदी प्रेम घंद के रूप में मिली और उनका बहुत महत्पूर काम आनंद कादम बनी तो प्रेम घंद के साथ रहते हुए राक साहब इन्हों ने सब से पहले अपने कुछ साथियों के साथ, उनके बारे में सुन रखा था, तो उनके घर ये जाना चाहते थे, तो कुछ लड़कों के साथ लगभग डेड़ किलोमीटर ये गए, और उस हवेली को देखते रहे तो अवाक रूप से देखते ही रहे, अवद छेतर के थे, चौदर के जो रहिस थे, उनके सौक भी थे, तो हवेली में इन्हों ने देखा कि बरामदे में एक ब्यक्ति खड़ा हुआ है, और उसके जो बाल है, वो लगभग भारतेंद जैसे, महिलाओं की तरह लट्थ, गोंगराले बाल जिन को कहते हैं, उस तरह थे, और देखकर ये चले आ उनके सौक के बारे में सुन रखा था, उसी सहर में रहते थे, ये तरह से मिर्जापूर सहर की संस्कृति और सभता और उनका संसकार प्रेमघन के इर्दगिरित थे, तो प्रेमघन की छाया, जो इनके साहित्तिक संसकार या बच्पन से आगे जब कैस्वर में पड़ी, तो वो आमेटशाब. कहते हैं धक्टरिशाब की प्रेमधण ने ही इन को साहितिक संसकार दियते. और यह किस तरह से प्रेमधण के व्यक्तित्व से अपने आपको यह जोडते हैं, उस तरह से ढाल लेते हैं? जोडते हैं, डग साब, प्रेम घन से तो नहीं, चुकि प्रेम घन बहुत बड़ा विक्तुत था, ये प्रेम घन की मंडली में लेखक के रूप में स्विकार किये जाने लगे थी, शोलाय बर्स की अवस्था था, प्रकरणी है कि एक बार कुछ निबंद, नुमा गद्ध की चीज थी, तो प्रेम घन जी ने इनको दे और कहा कि आप इसको एडिट कर देजिए, चुकि वो बहुत बड़े संपादत थी, बहुत बड़ी पत्रिका थी, तो कहा इसका आप एडिट कर दे, तो एडिट करने के लिए शुक्ल जी ने इतनी बहतरीन तरह से उसको नए कले प्रस्तूत किया कि प्रेम घन प्रभावित होगे, और जब कहा कि क्या आप मेरे पत्रिका में मेरे साथ काम कर सकते हैं, तो 16 साल के लड़के को ये बहुत आश्यर हुआ, कि एक इतना बड़ा रहिष और इतना बड़ा प्रतिष्ठित साहितकार, भारतिंद मंडल के प्रेम घन का नाम ता, तो उनके आश्यर का, उनके कोतूहल का ठिकाना नहीं रहा, साहर सुनोंने, और कभीता के संस्कार प्रेम घन कभी भी थे, और प्रेम घन अपनी बोली के लिए, उस जमाने में जैसे मैंने पहले भी कहा कि फार्शी का दौर था, उर्दू का दौर थ कि में ही बात किया करते थे उनको लोग इनके परिवेस के लोग देखते थे सुनते थे अजीब तरह से देखते थे जैसे समय के साथ आज कल यद कोई निखालिस फार्शी में बात करने लगे तो वह एक देखने का उसके तरफ आकरसन का एक दूसरा नजरिया होगा चुकर उस पिताजी खुद सदर कानून को मिर्जापूर थे तो वो रहते थे थे पृतिष्ठित लोगों को जिसको आजकल सिबिल लाइन कहते जज रहते थे वहां रहते थे तो वहां उर्दू और फार्सी का ही चलन था सिर्फ प्रेम घन के घर में हिंदी का चलन था हिंदी के साथ इन्होंने संस्क्रत के संसकार भी वहीं से पाए इनके वहीं एक मित्र जुड़े जो कि प्रेम घन के भी मित्र थे सारे मित्र प्रेम घन के ही थे प्रेम घन की चाया ऐसी थी कि आपको मैं बता दू भारतेंद भी मिर्जापूर आया करते थे बैल गाड़ी से बनारस वो आ बड़ी बड़ी हवेली थी, दोनों रहिसों की तरह रहते थे, कहा जाता है प्रेम गन के घर में भारतिंद के लिए एक अलग कमरा ही सुरच्छित रहता थे, जो सिर्फ भारतिंद के आने पर ही खुलता थे, और जब भारतिंद नहीं आते थे तो प्रेम गन वहां पहुंच जाते थे, बनारस में, उस समय के ये बड़े विक्त थे, सांस्कृति उस समय के रहिसों के ये सौक क्या थी? उस समय के रहिसों के सौक ये है जैसे बसंद पंचमी है, होली का तेवहार है, जितने भी तेवहार है, बड़े सौक से, खुसी से, उमंग से मनाया करते थे, और उन में यह रहिस लोग थे तो अनाप सनाप, खर्चा करते थे, संगीत का सौख था, नरत का सौख था, और शुकल जी जैसा मैंने बताया, आर्ट के टीचर थे, तो कलाओं के प्रती, खासकर ललित कलाओं के प्रती, बहुत लगाओ था, नोटंकी देखने जाया करते थे, जो लोग के फॉर्म थे, यानि लोग कलाओं में विसेश रूची थे, जबकि पिता जी के संसकार अभिजात्य थे, शुकल जी के संसकार देशस थे, ग्रामीर थे, तो उनके जो दादी और नानी से जो संसकार मिले थे, हाला कि दादी नानी ही रामचरित मानस का पाट नहीं कर रात में इनके पिता जी फार्सी के बहुत बड़े बिद्वान थे, फार्सी कभिता का, हिंदी कभिता का में रूपांत्रा ये किया करते थे, इनके पिता जी, यानि आप इस रूप में ये भी कह सकते हैं कि कभिता के संसकार तो पिता जी से भी पाए, लेकिन हिंदी कभित तो ये संसकार जो है इनको, लेकिन को संघर्ष भी डाक्टर साब बहुत करना पड़ा होगा, क्या-क्या मोड आये इनके युवावस्था में, बहुत मोड आये, लेखक जो थे राचादे रामचन शुक्ल की जीवन में, लेखक मैंने आपको बताया, फिर मैं उस चीज को रि को आज यद सुक्ल के रूप में जाने जाते हैं, उसमें सबसे बड़ा योगदान प्रेम घंका है, और प्रेम घंके कारण ही भारतेंद को जाने हैं, तो ये उनको कस्ट जो आप पूछ रहे हैं, वो सब परिभार से मले, इनकी मां का बच्पन में स्वर्गवास हो गया, इनकी दादी ने इनको पाला, पिता जी ने इनके दूसरी सादी कर ली, जैसा के होता है, वो जमान बहरती और खासकर इनके जब पिता अपसर थे, वो भी अंग्रेजों के जमाने में अपसर थे John अग्रेज जी सरकार में अपसर थी लेकिन उतने रहिस नहीं थे, चुकि इनके बस्ती जिले में के पास में ही जो राजा थे, इनकी जो दादी थी, उनकी रानी से, उनके राज परिवार में रहती थी, बस्ती आके ये लोग बस गायते, जिसको सोन भद्र कहते हैं, तो वहां से थे तो उनके सनचल में इनका बच्पन, इनके पिता जी का भी पढ़ा वला था, लेकिन ठीक है, उतना संकट नहीं था, अपसर थे, बाबजूद जो भी संकट आया, वो परिवार से आया, खास कर साहितिक इनकी प्रगति को लेके, विकास को लेके दे, पहला ये आया कि बिमाता नहीं चाहती थी कि सुकल पढ़े, जब इलहाबाद ये पढ़ने गए, के-पी कॉलिज में, आपको पता होना चाहिए, इलहाबाद के-पी कॉलिज में पढ़ने गए, तो इनकी बिमाता ने गहनों के चोरी का आरूप लगा दिया, और इनके पिताजी की ज मिर्जापूर भी नहीं जाओंगा, और मैं इंटर्मीडियत की पढ़ाई आगे वो भी नहीं करूँगा, जाके अगोना बस्ती आ गए, चुकि बिमाता नहीं चाहते थी कि सुकल जी के उनके साथ रहे, तो एक तो परिबार से, फिर गरीबी बहुत छेली, परिबार बहु में, इनका एक प्रेम हुआ, राजेंदर वाला घोष, जिनको दुलाई वाली के नाम से हम जानते हैं, उनकी कहानिया आप में पढ़ी होगे, केदारनाथ पाठक, जो बहुत बड़ा विक्चुत था, केदारनाथ पाठक ने ही लाइब्रेरी खोली थी, मियोर पुस्तकाले वह बहुत बड़ा पुस्तकाले था, सुकल जी कहा जाता है कि उस पुस्तकाले की सारी पुस्तकें पढ़ चुके थे, और राजेंद बाला घोष, केदारनाथ पाठक के ही घर में किराई से रहती, तो वहां मिला करते थे, उनका भी संस्कार, ये जो पाठ है हमारा, इसके म साहितिक संसकार डवलब होते हैं, ये आठ साल से सोला साल के बीच की बात है, उस दौर में वो जाते हैं, मिर्जापुर, मिर्जापुर से इलहाबाद आते हैं, इलहाबाद से बनारस आते हैं, इसी तक की यात्रा है, इनके पिताजी बारात में भेजते हैं, इस संसमरल में जिक्र हैं, बनारस, अपने एक आदमी के साथ बेज़ते हैं, तो बनारस में जाते हुए वहां ये चोखंबा जाते हैं, चोखंबा से अगे जब जाते हैं, तो ये खवेली के आगे रुख जाते हैं, और वहां पूरा भारतेंद मंडल आया करता था, वहां के लोग आया करते थे, और बनारस में रहे, एक भारतेंद के बारे में बड़ी रोचक डाक साब बात आपको बताते है, बच्पन में ये समझते थे कि जो राजा भारतेंद हरिस्चंद है, और ये भारतेंद ये दोनों एक ही है, इन्होंने कभी देखा नहीं था तो ये जो सत्त हरिस्चंद है उनको ही भारतिन हरिस्चंद माना करते हैं यहां वो तो वहां जब गए ये मिर्जापूर में पता चला और बनारस में रहे आपको पता है कि बनारस बिश्व द्याले में भी रहे और वहां भी उन्होंने साहितिक संस्कार बहुत बड़े अपने किये और प्रेमगन की छाया ये दिना मिली होती तो साहित रामचन सुक्ल रामचन सुक्ल ना हुए होते तो उनकी इस्मरती ही चिरिस्थाई इस्मरती के रूप में साथियों अभी आपने रामचन सुक्ल और उनके आलोचनात्मक निबंध प्रेमगन की छाया इस्मरती पर विद्वान विश्यसग्यों की बातचीत देखी और सुनी इस चर्चा के उपरांत आप लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्ण और जिग्यासाएं रही होंगी जिनका स्वतह ही समाधान हो गया होगा फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्ण कोई जिग्यासा हो तो अपने साथियों से चर्चा करें, अपने गुर्जनों से संबाद स्थापित करें. साथियों, अब हमारा कारक्रम यहीं संपन होता है, अगले कारक्रम में हम किसी अन्यलेखक और उनकी रचना के साथ फिर प्रस्तुत होंगे, तब तक के लिए हमें आज्या दीजिये, नमस्कार. अब हमारा के साथ दूत्यूं से स्थापित करें, अब हमारा कार्वें से चर्चा करें दोंगे, अब हमारा करें, अब हमारा कार्वें संपर रचना करें. झाल झाल